पीछे बेवड़े भाई भी आए अभी दादर रेलो इस्टेशन पे खड़ा था एक एनाॉंस्मेंट हुई थोड़ी देर में प्लेटफार नंबर एक पे मालगाड़ी आ रही है उन्हें स्टेशन मास्टर से पुछा मालगाड़ी के अनाॉंस्मेंट थोड़ी देखो ना मालूम पड़ेगा थोड़ी देखो मालूम पड़ेगा थोड़ी देखा तो लेडी स्पेशल ट्रेन आके खड करते हैं एक लड़की अपने दलाओ ठीक हो जाएगा ठीक हो जाएगा धीक हो जाएगा अच्छा गाली दलाओ ठीक हो जाएगा, उपर एक चाचा सो रहे थे, वो अचानक जाग गए, जाग के बोले, अच्छा बेटा, पाइल्स का भी इलाज करते हो, क्या? ट्रेख ट्रेंस मुझे यादआया, एक चाचा की ट्रेइन में ऊपर की बट थी, ऊपर की बट थी, बहुत पानी पिया था, दारू पिया था, पता ने क्या ने, बार बार बातरूम जाते थे बार बार अपनी बड़ से उतरते सीड़ियां उतरते बातरूम जाते लोट के आते फिर सो जाते फिर उतरते फिर बातरूम जाते फिर आते फिर सो जाते फिर उतरते फिर बातरूम जाते फिर आके फिर सो जाते तो बाज़ु मुझे मैडम थी व खूल नहीं रही आज मैं ऐसा इंट्रुवी पेश कर रहा हूं देखे किस तरह से क्या बात होती करेक्टर से नवसकार दूसरों आज हमारी स्टूडियो में भूद भाई आये हुए हैं भूद से हम बातचीत करेंगे बूद बहुत ही मुंबई कैसे आना हुआ आते रहते हैं कि आप मुंबई आते रहते हैं नोगों पर कब्सक्तार को मिले के लिफ्ट के नीचे जाना पड़ता है अचा भूद भाई आपकी शादी हो गई है शादी के लिए से कि मेरी जो मम्मी है वो कई चुड़ेलों को देख रही है और कई जिन जिन भूतनियों के रिष्टे आ रहे हैं अब जैसे कोई अच्छी भूतनी पसंद आए कि हम घर बसा लेंगे कई चुड़ेलों ने फोटो लेकिन आपकी तो फोटो नहीं आती हां लेकिन निग्योटी भेजी उसी से हम अंदाजा लगा लें खुल सूर्ती का और जब हमारी हमारी रेसेप्शन होगा तो आप इडिनर में जोते हैं नर कंकाल खोपड़ी एक लोटा खून देते हैं दो दाटी देते हैं आप उसे ड आपको कौन से एक्टर कौन से ज्यादा पसंद करती हैं बूट नहीं हमारे ज्यादे तर हीरो पसंद के जाते हैं शक्ती कपूर जोगंदर और रजा खान क्योंकि इनकी शकल भी हमलों से मिलती है अर्कते हमलों से मीड़ों अब दोपर को यहां पर सहारा एरलाइन घुज गया बाद में देखा किंग फिशर वाले लेकर आगे तो इससे बहुत परिशान है पाले को हान देना चाहिए आपको एरलाइन से इंदर हान लगाने चाहिए अब भुध भाई शाम का ऐपका क्या प्रोग्राम आपकी दिन चरह तो अब दोपर की आपर अपरका उन्च भुलाया आतक पूरी जिन्दी हमारे नाम से खाते आ रहे हैं, इसलिकल हमें खाना खिला रहे हैं अच्छा अब भूद भाई आप रहते कहा हैं, मतलब आपका बेस कहा हैं, मूल रूप से अब कहा हैं हम लोग तो दिल्ली में रहते हैं, दिल्ली में रहते हैं, दिल्ली में क्यों? क्योंकि सारे रिष्टार वहीं पर हमारे हैं, दिल्ली में आपके रिष्टार मतलब, वही जलाल बत्रिम घूमते रहते हैं, गूमते रहते हैं, सफेद गाडी में, पारलेमेंट हाउस स्क्क्रा क्या है में जू तू कैसे सॉलेट तू